अब कौन से पे चलेंगे गाइस, हमारा फर्स्ट स्टेप क्या था कि एक एक्टिविटी क्रिएट करना, वो हमने क्रिएट कर दिया। अब सेकंड स्टेप क्या था मेरा कि मुझे उस एक्टिविटी को, मेन एक्टिविटी को एक्सप्लिसिट इंटेंट ऐड करके उस पर सेंड करना। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा गाइस, जो हमारा टोस्ट मैसेज था इसे सिंपली मैं डिलीट कर सकता हूँ, मुझे अब इसकी ज़रूरत नहीं है। एंड यहाँ पे क्या कर देंगे, जो हमारा लॉजिक है वो ऐड कर देंगे। अब मुझे एक्सप्लिसिट इंटेंट की गाइस क्या चाहिए, क्लास चाहिए कि किसमें हम भेज रहे हैं। तो मैं यहाँ पे क्लास टाइप का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लूँगा। तो यहाँ पे आ गई हमारी क्लास टाइप का ऑब्जेक्ट एंड इसमें क्या कर लेते हैं, क्योंकि जिस हमें एक्टिविटी पे भेजना है डेस्टिनेशन है, तो इसका नाम मैं ले लूँगा इस ऑब्जेक्ट का डेस्टिनेशन। डेस्टिनेशन क्योंकि क्या है डेस्टिनेशन एक्टिविटी है, जैसे डेस्टिनेशन वेडिंग होती है ऐसी डेस्टिनेशन एक्टिविटी हो गई हमारी यहाँ पे। और हमें कौन सी एक्टिविटी पे भेजना है इंटेंट के थ्रू, वो है गाइस हमारी डिटेल एक्टिविटी। ओके, तो यहाँ पे क्या आ गई हमारी डिटेल एक्टिविटी डॉट क्लास। तो यहाँ पे हमने सेमीकोलन लगा दिया। ये तो कौन सी हो गई गाइस, जो हमारी डिटेल एक्टिविटी जिस पे जंप होके जाएगी। तो मैंने उसे क्या कर दिया, हमारी डिटेल एक्टिविटी जो क्लास है उसे एक मैंने ऑब्जेक्ट में सेव करवा लिया क्लास टाइप के, और उसका नाम क्या है, डेस्टिनेशन एक्टिविटी। अब मैं यहाँ पे क्या पास करवा सकता हूँ, इंटेंट पास करवा सकता हूँ नॉर्मली। तो यहाँ पे क्या आ गया, इंटेंट आ गया हमारा। और ये कौन सा इंटेंट है गाइस, हमारी नई वाली एक्टिविटी को स्टार्ट करने के लिए। तो मैं यहाँ पे सिंपल दे सकता हूँ intent to start detail activity and यहाँ पे न्यू इंटेंट एंड यहाँ पे स्टार्ट में भी गाइस क्या कर लेते हैं, ऐसे कैपिटल ले लेते हैं, अपर केस लेटर ले लेते हैं। और इंटेंट में गाइस अब हमें दो चीज़ें देनी होती है, राइट। एक तो जिस एक्टिविटी से जंप कर रहा है, तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने क्या दे रखा है, कॉन्टेक्स्ट ले रखा है। तो मैं सिंपली यहाँ पे फर्स्ट हमारा क्या है, जिस एक्टिविटी से जंप कर रहा है, तो वो कौन सी एक्टिविटी है, वो ये वाली एक्टिविटी है। कौन सी, ये वाली। जब मैं ये वाली कहता हूँ तो ये वाली मतलब दिस एक्टिविटी. ओके, तो ऑलरेडी हमने रेफर कर रखी है कि मेन एक्टिविटी से जंप कर रहा है और किस एक्टिविटी में जा रहा है गाइस, डेस्टिनेशन एक्टिविटी में। तो उसका भी मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रखा है। तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, डेस्टिनेशन एक्टिविटी एंड यहाँ पे क्या दे दिया, सेमीकोलन, तो यहाँ पे ये टर्मिनेट हो गया। और सिंपली मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ गाइस, स्टार्ट कर सकता हूँ एक्टिविटी। तो यहाँ पे स्टार्ट एक्टिविटी और क्या आएगी इसमें, इंटेंट आएगा हमारा। और इंटेंट में बेसिकली गाइस हमारी कौन सी इंटेंट है, intent to start detail activity, right. तो मैं सिंपल ये इंटेंट इसमें पास कर दूंगा। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, intent to start detail activity. यहाँ पे इसको मैंने दे दिया। तो बेसिकली अब क्या होगा गाइस, ऑन क्लिक पे, कि ऑन क्लिक पे आते ही वो किस पे पहले कॉन्टेक्स्ट देगा, ये क्रिएट करेगा ऑब्जेक्ट, और फिर इसमें दोनों चीजें इसमें पास कर देगा, किसमें, इंटेंट में। और इंटेंट में पास कर देगा वो क्या कर देगा, स्टार्ट कर देगा एक्टिविटी, और किसमें जंप कर जाएगा, डिटेल एक्टिविटी में। अब फिलहाल अभी हमारे डिटेल एक्टिविटी में कुछ नहीं है, बट अभी हम ऐड करेंगे।
अब गाइस ये हो गया हमारा स्टेप टू पूरा। अब किस पे चलते हैं, स्टेप थ्री पे, कि हमें क्या क्रिएट करना है, अप बटन क्रिएट करना है। तो अप बटन क्रिएट करने के लिए हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं गाइस, हमेशा इस पे हम करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही आप देख रहे हो हमारे मैनिफेस्ट में क्रिएट करते हैं हमेशा, ओके। तो आपको क्या करनी है, मैनिफेस्ट फाइल खोलनी है इसकी, एंड हमारी ये जो डिटेल एक्टिविटी है जो हमने अभी ऐड करी है वो क्या होगा, ये यहाँ पे ऐड हो चुकी है गाइस। तो मैं सिंपल क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ अपना अप बटन। तो यहाँ पे देख लेते हैं गाइस कि कैसे ऐड करना है। सबसे पहले तो क्या है हमारी पेरेंट, क्योंकि हमारा जो एक्टिविटी का नेम है वो तो ऑलरेडी गिवन है कि क्या नेम है उसका, डिटेल एक्टिविटी। अब जो हमारी इसकी पेरेंट एक्टिविटी है, राइट, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, पेरेंट एक्टिविटी नेम, मतलब कि हमें कौन सी एक्टिविटी में जैसे ही हम अप बटन क्लिक करें, मैंने आपको हमेशा क्या बताया गाइस, अप बटन में और बैक बटन में दो डिफरेंसेस होते हैं, और वो डिफरेंसेस हमेशा यही होते हैं, दो नहीं का खाली एक ही डिफरेंस होता है कि जो हमारा अप बटन होता है गाइस, अप बटन जो हमारे उसमें होता है स्क्रीन बार पे होता है, तो वो बेसिकली हम कस्टमाइज कर सकते हैं कि हम जब वो क्लिक करें तो कौन सी एक्टिविटी पे जंप हो, जबकि जो हमारा बैक बटन होता है वो हमेशा प्रीवियस एक्टिविटी पे जंप कर जाता है, चाहे वो अब कोई सी भी हो। वो स्टैक पे वर्क करता है बैक बटन, क्योंकि वो सिस्टम बैक बटन होता है, जबकि जो हमारा ऐप बटन होता है वो कस्टमाइजेबल होता है। तो बस यही डिफरेंस है। तो हमें कौन सी एक्टिविटी पे जंप करवाना है, मेन एक्टिविटी पे। तो यहाँ पे क्या दे दी मैंने, मेन एक्टिविटी दे दी। अब गाइस इसमें ये तो हो गया हमारा यहाँ, ओके, इसमें और अब बटन क्रिएट करने के लिए आप क्या करेंगे, इसे एक बार control A control alt L कर देता हूँ, थोड़ा सा क्या हो गया, रिफैक्टर हो गया ये कोड मेरा। और अब यहाँ पे अप बटन क्रिएट करने के लिए गाइस क्या करते हैं, हम मेटा डेटा देते हैं इसमें। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा मेटा डेटा आ गया, और यहाँ पे एंड्रॉयड नेम दे देंगे, और यहाँ पे सिंपल मैं दे दूंगा Android dot support dot parent activity, और दूसरी क्या दे देंगे गाइस, इसकी वैल्यू दे देंगे, और इसकी वैल्यू में क्या आ जाएगा हमारा मेन एक्टिविटी, एंड सिंपल यहाँ पे इसको हम हमारा जो एंगल ब्रैकेट है इसको बंद कर दिया, ओके। तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया गाइस, हमारा अप बटन क्रिएट हो गया। तो ये तो हो गया गाइस जो हमारे फर्स्ट थ्री स्टेप्स थे वो हमने क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिए हैं। अब किस पे चलते हैं गाइस, अपने नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं एंड उसमें देख लेते हैं कि हमें क्या-क्या चेंजेस करना है। तो मैं मैनिफेस्ट फाइल बंद कर देता हूँ गाइस, डिटेल एक्टिविटी बंद कर देता हूँ फिलहाल के लिए, फोरकास्ट अडेप्टर अभी क्या छोड़ देते हैं, खाली अपनी मेन एक्टिविटी छोड़ देते हैं। तो ये थे हमारे फर्स्ट थ्री स्टेप्स की एक्टिविटी क्रिएट करनी थी हमें, एक्सप्लिसिट इंटेंट उस पर इंप्लीमेंट करना था और एक अप बटन करना था। अब गाइस हमारा फर्स्ट स्टेप तो हो गया है किसका, जो हमारे इंटेंट्स थे। अब सेकंड स्टेप हमारा इंटेंट का ये है कि मुझे जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, क्योंकि हमने क्या सीखा था एक्सप्लिसिट इंटेंट में अपने गाइस कि कैसे हम पुट एक्स्ट्रा यूज करके इंटेंट में क्या पास कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन जो हमें डेटा शेयर करना है, हम वो डेटा शेयर कर सकते हैं किसी सेकंड एक्टिविटी पे। तो गाइस हमें अब क्या करना है, अपनी सेकंड एक्टिविटी पे डेटा शेयर करना है। तो उसके लिए मैं क्या यूज कर सकता हूँ, पुट एक्स्ट्रा यूज कर सकता हूँ। एंड ये बेसिकली हम करेंगे कहाँ गाइस, जहाँ हमने ऑलरेडी क्या दे दिया, इंटेंट गिवन है, हमने एक्सप्लिसिट इंटेंट यहाँ पे दिया था, वहीं पे क्या यूज़ कर लेंगे गाइस, हम यूज़ कर लेंगे क्या, जो हमारा पुट एक्स्ट्रा मेथड है। तो यहाँ पे हमने ऑन क्लिक में weather for day right pass कर रहे थे, एंड इसमें हमने क्या दे दी थी, इंटेंट, इंटेंट दे दी थी। अब गाइस मुझे एक्स्ट्रा डेटा इसमें क्या करना है, डिटेल्ड एक्टिविटी में भेजना है, तो उसके लिए मैं क्या यूज़ कर सकता हूँ, पुट एक्स्ट्रा। और इसमें ऑब्जेक्ट क्या यूज़ करेंगे गाइस, क्योंकि हमने ऑलरेडी इंटेंट का क्या क्रिएट कर रखा है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रखा है, तो सिंपल मैं इसे यूज़ कर सकता हूँ, intent to start activity dot put extra. अब गाइस यहाँ पे इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना कौन सा वाला पुट एक्स्ट्रा यूज़ करना है, कि हम कौन सा भेज रहे हैं, कि इंटीजर वैल्यू भेज रहे हैं या फिर स्ट्रिंग वैल्यू भेज रहे हैं। अब गाइस यहाँ पे जो हमें क्या भेजना है, मुझे भेजना है ये वेदर फॉर डे, ओके, जो मेरी इंफॉर्मेशन वेदर फॉर डे यहाँ पे पैरामीटर में ले रहा है, मुझे वो इंफॉर्मेशन भेजनी है। अब गाइस इस चीज़ में कंफ्यूज मत होना कि वेदर फॉर डे क्यों है, वेदर फॉर डे क्या था। अगर आप थोड़ा सा बैक लेसन में जाओ, कोई अगर क्लोजली फॉलो कर रहे हो आप लोग, तो वेदर फॉर डे बेसिकली क्या था गाइस, जो हम इंडिविजुअल डे का डेटा फेच करके शो करवाए थे पहले टोस्ट मैसेज में। तो गाइस मुझे यहाँ पे किस टाइप का डेटा शो करवाना है, स्ट्रिंग टाइप का। तो स्ट्रिंग टाइप में मैंने आपको बता दिया है कि कैरेक्टर जो हमारी यहाँ पे एरे वैल्यू है, तो बेसिकली गाइस हमारा स्ट्रिंग क्या होती है, कैरेक्टर एरे होती है। तो यहाँ पे हमें एक तो स्ट्रिंग नेम चाहिए और एक कैरेक्टर वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे हमने ये चूज कर लिया है। करेक्टर नेम जो है गाइज ऑलरेडी मैं यहाँ पे आपको बता चुका हूँ, जो हमारा फर्स्ट पैरामीटर है वो हम नेम क्यों यूज़ करते हैं, एक्सप्लिसिट उसमें क्लासेस में गाइज मैंने बता दिया था। और जिसने अभी तक पुरानी वाली जो हमारी एक्सप्लिसिट एंड इम्प्लिसिट वाली क्लासेस नहीं दी गाइज वो देख लेना, अगर इसमें कंफ्यूजन हो तो काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं सिंपल क्या यूज़ कर सकता हूँ, इंटेंट यूज़ कर सकता हूँ, इंटेंट डॉट यहाँ पे क्या एक्स्ट्रा टेक्स्ट यूज़ कर लेंगे सिंपल, क्योंकि यहाँ पे हमने मैंने आपको क्या बताया था, अगर हम अपना टेक्स्ट स्पेसिफाई नहीं करते हैं तो हम क्या यूज़ कर लेंगे, सिंपल एक्स्ट्रा टेक्स्ट। और इसमें क्या यूज़ करूंगा मैं, वेदर फॉर डे। और यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा सेट हो गया है क्या, इंटेंट सेट हो गया है। जो एक्स्ट्रा इंटेंट जाता वो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया है, सेट कर दिया है। अब इसको तो गाइस यहाँ पे हम यहीं पे छोड़ देते हैं। अब किस में जाते हैं, कौन सी एक्टिविटी में जाना है, यहाँ से तो हमने क्या कर दिया, सेट कर दिया क्या, जो हमारा डेटा हमें शो करवाना था, कौन सी दूसरी डिटेल्ड एक्टिविटी में। अब किस में चलते हैं, डिटेल एक्टिविटी में चलते हैं। इस जो डेटा को हमने वहां से भेजा है उसको फेच कर लेते हैं। तो इसको फेच करने के लिए गाइस मुझे सेट करवाना पड़ेगा। अब सेट तो कहीं ना कहीं करवाना पड़ेगा मुझे, और सेट बेसिकली कहाँ करवाऊंगा गाइस, क्योंकि अगर आप सोचो तो हमें गाइस इसे Layout पे सेट करवाना पड़ेगा, तो वो कर लेते हैं। तो गाइस ये करने के लिए मुझे, क्योंकि इसकी Layout में भी फिक्स करना पड़ेगा, क्योंकि जिस पे डिस्प्ले करवाएंगे हम जो डेटा वहाँ से डिस्प्ले डे फॉर। अब गाइस इस चीज़ में कंफ्यूज मत होना, जो हमने मेन एक्टिविटी में पहले क्या कर रहे थे, टोस्ट मैसेज शो कर रहे थे, और कौन सा स्ट्रिंग मैसेज ले रहे थे कि जो हमारा उस पर्टिकुलर डे का टेक्स्ट व्यू था वही हम डेटा फेच करके टोस्ट मैसेज में शो करवाए थे। अब मुझे क्या करवाना है, टोस्ट मैसेज में इसमें शो करके सेम मैसेज मुझे एक डिटेल्ड एक्टिविटी में शो करवाना है फॉर अ पर्टिकुलर डे। तो किस पे चलते हैं गाइज, इस पे पहले एक टेक्स्ट व्यू सेट कर लेते हैं। किस पे, जो हमारी कौन सी थी, डिटेल्ड एक्टिविटी थी। तो एक्टिविटी डिटेल यहाँ पे हमने खोली, सॉरी एक्टिविटी नहीं गाइस, Layout फाइल जो थी हमारी फ्रेमवर्क फ्रेम Layout, एंड इसमें क्या सेट कर देता हूँ, एक टेक्स्ट व्यू सेट कर देता हूँ ताकि हम इस पर क्या कर सकें, सेट कर सकें। तो ये क्या आ गया हमारा टेक्स्ट व्यू आ गया है, और इस पे हाइट एंड विड्थ बेसिकली क्या कर देते हैं, दोनों पे रैप कंटेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, रैप कंटेंट कर दिया है। इसकी एक आईडी भी दे देता हूँ गाइस। आईडी क्यों देंगे, क्योंकि सिंपल मुझे ऐसे क्या करना है, रेफरेंस करना है किसमें, डिटेल्ड एक्टिविटी में, तभी तो इस पर सेट करूंगा मैं डेटा। और बेसिकली इस पे क्या होगा गाइस, जो हमारा वेदर डेटा है वो डिस्प्ले होगा। तो यहाँ पे मैं सिंपल लिख सकता हूँ weather data, display weather, TV weather data, okay. और इस पे एक चीज़ और दे देते हैं, टेक्स्ट साइज और दे देते हैं, आई थिंक 22 SP sufficient रहेगा। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा 22 SP, ओके।